Hello friends, welcome to my channel. कैसे हो आप सब? आज हम Caramel makhana की रेसिपी लेकर आए हैं, जो खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी होता है। अगर आपको मीठा खाने का मन हो और कुछ हेल्दी खाने का मन हो तो आप ये Caramel makhana की रेसिपी बना सकते हैं। इसे बनाना काफ़ी ज़्यादा आसान है। चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। Caramel makhana बनाने के लिए हमें चाहिए मखाना। चाहे हमने एक कटोरी मखाना लिया है, थोड़े से हमने वाइट वाले तिल लिए हैं और गुड़ लिया है थोड़ा सा। अब गैस पे हम एक पैन रखेंगे और उसमें हम सबसे पहले मखानों को डालकर इसे रोस्ट करेंगे। मखाने हमारे हेल्थ के लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छे होते हैं और हेल्दी होते हैं। मखाने का सेवन हमें ज़रूर करना चाहिए। मखाने की मैंने और भी रेसिपी अपलोड की हुई है, उनका लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप जो चेक करिएगा। मखाने की खीर की रेसिपी अपलोड की हुई है मैंने। मखाने की खीर बहुत ज़्यादा टेस्टी बनती है और जिन्हें कुछ मसालेदार खाने का मन हो तो उनके लिए मैंने मसालेदार फुल मखाने की रेसिपी भी अपलोड की हुई है, उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप ज़रूर चेक करिएगा और बनाइएगा। जो मखाने होते हैं वो हर उम्र के लोग खा सकते हैं, छोटे बड़े सभी इसके लिए ये अच्छे फ़ायदेमंद होते हैं। जी हमने एक मखाना लिया है, चेक करेंगे कि जी अच्छे से क्रश हो रहे हैं। अगर अच्छे से जी क्रश हो रहे हैं तो समझे जी अच्छे से रोस्ट हो चुके हैं। अब दोबारा हम पैन लेंगे और उसमें हम घी डालेंगे। घी को मेल्ट होने देंगे। घी हल्का सा मेल्ट हो जाए तब हम इसमें गुड़ डाल देंगे और गुड़ को भी हम मेल्ट होने देंगे। इसे हल्का सा हिलाएँगे ताकि अच्छे से मेल्ट हो जाए। अब मैं गैस का फ्लेम ऑफ कर रही हूँ क्योंकि पैन काफ़ी ज़्यादा गर्म है और गर्म पैन में ही जो अच्छे से मेल्ट हो जाएगा जो गुड़ है। तो गुड़ को अच्छे से मेल्ट होने देते हैं। गुड़ हमारा अच्छे से मेल्ट हो चुका है। अब इसमें हम मखाने डाल देंगे जो हमने रोस्ट किए हुए हैं और उसमें हम थोड़े से वाइट वाले तिल डाल देंगे और इन्हें अच्छे से मिक्स करेंगे। जो गुड़ और तिल हैं वो अच्छे से मखाने के ऊपर कोट हो जाने चाहिए। ये देखिए कितना अच्छा कलर आया है, कितना अच्छा लुक आया है इसका। ये अच्छे से कोट हो चुके हैं। अब हम इसे एक कटोरी में सर्व करने के लिए निकाल लेंगे। ये देखिए हमारी Caramel makhana बनके बिल्कुल रेडी है। अगर आपको कुछ मीठा खाने का मन हो और, और कुछ हेल्दी खाने का मन हो तो आप ये रेसिपी बना सकते हैं। आपको आज की जो मेरी रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा गाइस, और मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करिएगा। Thanks for watching.